Hello everyone, welcome to our channel PW Law Wallah. तो गाइस, जैसा कि हम लोगों ने अपने प्रीवियस logical reasoning के क्वेश्चंस में अजम्पशन निकालना सीखा, स्ट्रेंथन करना सीखा, आर्ग्यूमेंट को वीकन करना सीखा, और सबसे पहले हमने ये समझा कि अल्टीमेटली एक आर्ग्यूमेंट का बेस क्या होता है, which is called a premise and conclusion. तो before actually looking into this, I am sure आपने पुराने सारे सेशंस को होल हार्टेडली देखा होगा, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस भी किया होगा, एंड I am sure अगर आपने क्लास में समझाई गई स्ट्रैटेजीज को एम्प्लॉय किया है तो आंसर्स आपके करेक्ट भी निकले होंगे दोस्तों। तो आज की क्लास में हम लोग एक नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे logical reasoning का, जो टॉपिक है स्ट्रॉन्ग एंड वीक आर्ग्यूमेंट्स। तो क्या होता है, क्लैट, एलिट और जितने भी अदर लीगल एग्जाम्स होते हैं उसमें logical reasoning के सेक्शन में आपको एक और तरीके के क्वेश्चंस आते हैं जिनको हम लोग जनरली बोलते हैं Statement and Arguments। तो अब होता क्या है, किस तरीके से सॉल्व करना है, आइए जानते हैं इस बारे में। First of all, strong and weak arguments में जनरली एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट होता है that are backed up by the reason, facts, examples related to the topic. तो आपसे क्या होगा गाइस, आपको एक क्वेश्चन गिवन होगा। सबसे पहले क्वेश्चन स्टेम में कोई एक क्वेश्चन गिवन होगा, उसके बाद उसमें दो या तीन आर्ग्यूमेंट्स गिवन होंगे। आपसे जो पेपर सेटर क्वेश्चन पूछेगा इस केस में, वो ये पूछेगा कि should I opt for argument one, should I take argument two, क्या दोनों सही हैं, क्या दोनों गलत हैं, या दोनों में से कोई एक सही है। तो यहां पर अब आएंगी स्ट्रैटेजीज रोल में, क्योंकि वो आपको बताएंगी कि आपको कैसे किसी आर्ग्यूमेंट को पिक करना है और क्या स्ट्रैटेजीज हैं जो आपको बताएंगी कि एक आर्ग्यूमेंट को मुझे ड्रॉप करना है। तो पिक करने के लिए गाइस ऑब्वियसली आर्ग्यूमेंट एक स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट होना चाहिए, क्योंकि अगर वो वीक है तो आप उसको पिक नहीं कर सकते हो, वो आपके क्वेश्चन स्टेम से अलाई नहीं कर रहा है। तो आर्ग्यूमेंट को स्ट्रॉन्ग कहते टाइम हम तीन फैक्टर्स का हमेशा ध्यान रखते हैं, जिसको मैं शॉर्ट में बोलती हूं डी डी पी। अगर आपके दिमाग में ये चीज रहेगी, ये एक्रोनिम रहेगा, तो मार्क माय वर्ड्स, आप कभी नहीं भूलने वाले हो कि स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट को निकालने की क्या स्ट्रैटेजीज होती हैं। तो DDP stands for number one is the argument must be directly related, number two it should be desirable, And number three, it must be proportional. Words तो आपके सामने लिखे हैं, इनका मीनिंग भी पहचानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर मैं डीडीपी की बात करूँ तो डायरेक्टली रिलेटेड का मतलब है ये जो आपको क्वेश्चन गिवन है और ये जो आर्ग्यूमेंट गिवन है, अगर मैं आर्ग्यूमेंट वन को कंसिडर कर रही हूँ बॉस की ये स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है, तो सबसे पहले मैं ये चेक करूँगी कि क्या ये आर्ग्यूमेंट मेरे मेन क्वेश्चन से रिलेट भी कर रहा है कि नहीं। अगर रिलेट नहीं कर रहा है, दूर दूर की कोई बात कर रहा है, उस केस में ये पर्टिकुलर आर्ग्यूमेंट गाइस स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकता। Similarly the second strategy that will I check is desirable, कि क्या ये चीज डिजायरेबल भी है, क्या इस चीज की जरूरत भी है, क्या इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए ये आर्ग्यूमेंट रिक्वायर्ड है, ये डिजायरेबल है, या अगर मैं इस आर्ग्यूमेंट को पिक कर लूँगी तो ये काफी गलत आंसर की तरफ मुझको ले जाएगा। तो डिजायरेबल होना बहुत इंपॉर्टेंट है उस आर्ग्यूमेंट को स्ट्रांग बनाने के लिए, उसका डायरेक्टली रिलेटेड होना बहुत इंपॉर्टेंट है। And there comes the last third strategy that is called proportionality. Proportionality ये बोलता है कि आपका आर्ग्यूमेंट और आपका क्वेश्चन आपस में प्रोपोर्शनेट भी होने चाहिए। तो जनरली आपको क्वेश्चन में कोई ना कोई प्रॉब्लम गिवन होती है, तो इन केस अगर आपको लगता है कि क्वेश्चन का मैग्नीट्यूड थोड़ा ज्यादा बड़ा है, द प्रॉब्लम इज मेजर, लेकिन जो मैंने आर्ग्यूमेंट दिया है वो उतना स्ट्रांग नहीं है, मतलब उतना प्रोपोर्शनेट नहीं है, मतलब बड़ी प्रॉब्लम का छोटा सोल्यूशन दे देना, या डिसप्रोपोर्शनेट वो भी कहलाता है जब प्रॉब्लम छोटी हो और आप सोल्यूशन बहुत बड़े लेवल का दे दो। तो दोनों ही केस में गाइस डिसप्रोपोर्शनैलिटी हो रही है, तो इस केस में वो पर्टिकुलर आर्ग्यूमेंट स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट नहीं हो सकता। तो whenever you will choose an any argument as a strong argument, you will always check the three things that is called DDP to pick any argument, whether that argument is strong or not. आप चेक करेंगे कि क्या वो डायरेक्टली रिलेटेड है, क्या वो आपका डायरेक्टली रिलेटेड होने के साथ-साथ व्हाट है, desirable, and the third one वो प्रोपोर्शनेट भी होना चाहिए। तो ये तो रहे स्ट्रैटेजीज स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट को पिक करने की। अब अगर मुझे कोई आर्ग्यूमेंट छोड़ना है, कोई ऑप्शन मुझे फोरगो करना है, ए वन और ए टू मेरे सामने है, सपोजिटली मुझे ए टू को ड्रॉप करना है, ए वन को पिक करना है, तो ए टू को मैंने ड्रॉप किया तो किस बिहाफ पे मैंने उसको ड्रॉप किया, ये भी समझना इंपॉर्टेंट है। क्यों मैंने ड्रॉप किया ये तो क्लियर है बॉस, क्योंकि ये वीक आर्ग्यूमेंट है तभी मैंने इसको नहीं पिक किया। लेकिन मैंने इसको ड्रॉप किस बिहाफ पे किया, क्या एविडेंशियल बैकनिंग के बिहाफ पे मैंने इसको ड्रॉप किया, वो पहचानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं आपको बताऊँगी how to check a weak argument.
वीक आर्ग्यूमेंट को निकालने की कुछ स्ट्रैटेजीज होती हैं, जैसे स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट को निकालने की होती हैं। नंबर वन, अनफेयर एनालॉजीज। अब आप कहेंगे एनालॉजी क्या होता है? एनालॉजी बहुत सिंपल होता है बॉस। अगर आपने कभी आज तक कभी ऐसा कोई क्वेश्चन पढ़ा हो जो कहता है sky is to blue therefore grass is to green, ये होता है एनालॉजी क्वेश्चन। तो यहाँ पर जैसा रिलेशनशिप स्काई और ब्लू में है, that is the relationship of colour, same relationship मैंने निकाला ग्रास और ग्रीन के बीच में, that is the relationship of colour. तो अगर आपको लगता है कि किसी आर्ग्यूमेंट में अनफेयर एनालॉजी है, अनइक्वल एनालॉजी है, जिसका एनालॉजी का कोई पॉइंट नहीं है, कोई सर पैर नहीं है, उस केस में गाइज उसको आप वीक आर्ग्यूमेंट के कैटेगरी में डालते हो और उसको आप ऑप्ट आउट कर देते हो, उसको पिक नहीं करते हो। सिंपल सा एग्जाम्पल है, मैंने बोला that should India withdraw itself from the Kyoto protocol of United Nation. United Nation ने क्योटो प्रोटोकॉल स्टार्ट किया है, क्या इंडिया को उसमें से विड्रॉ कर लेना चाहिए? एक आर्ग्यूमेंट कह रहा है yes India should withdraw because Canada has also withdrawn. तो ये है आपकी unfair analogy. Just because Canada ने अपने आप को ऑप्ट आउट कर लिया है तो इंडिया को भी कनाडा के नक्शे कदम पे चलना चाहिए और ऑप्ट आउट कर लेना चाहिए without any evidential backing. This was an example of unfair analogy. तो यहाँ पर India should also back out because Canada has backed out. ये मेरा वीक आर्ग्यूमेंट होगा गाइस, ये स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट नहीं हो सकता। तो अनफेयर एनालॉजीज को नहीं पिक करते, वेग आर्ग्यूमेंट्स को नहीं पिक करते। वेग आर्ग्यूमेंट्स का मतलब है जिन आर्ग्यूमेंट्स में कोई सर पैर नहीं होता, कोई लॉजिक नहीं होता, कोई बेस नहीं होता, मतलब फालतू की ऐसी कोई भी बात कर रहे हैं, कुछ भी वेगनेस पे बात कर रहे हैं, तो वो आपका वीक आर्ग्यूमेंट होता है। Third, individual opinions. Individual opinions का मतलब है ऐसे ओपिनियन जो किसी पर्टिकुलर इंसान का खुद का पर्सपेक्टिव हो, खुद का पर्सनल व्यू पॉइंट हो, उसको हम कभी नहीं पिक करते हैं क्योंकि वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल का अपना ओपिनियन हो सकता है, लेकिन एक आर्ग्यूमेंट को स्ट्रॉन्ग बनने के लिए वो जनता का ओपिनियन हो सकता है, वो जनता की आवाज होनी चाहिए। अगर वो किसी सिंगल बंदे की आवाज है, वो किसी इंडिविजुअल का ओपिनियन है गाइस, तो उसको हम कभी नहीं पिक करते हैं, वो जाएगा हमारी वीक आर्ग्यूमेंट की कैटेगरी में। तो ये रही कुछ स्ट्रैटेजीज अब आपके सामने जो कि आपको बताएँगे कि स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट क्या है और वीक आर्ग्यूमेंट क्या है। इन्हीं स्ट्रैटेजीज को डिप्लॉय करते हुए let's just do a lot of questions so that you can have a hands-on practice, और ये स्ट्रैटेजीज को डिप्लॉय करते करते आपको समझ आएगा कि इनको कैसे यूज करना है, किस तरीके से एक आर्ग्यूमेंट को पिक करना है और किस वजह से एक आर्ग्यूमेंट को ड्रॉप करना है।
So as we say, weak argument are the series of personal opinions that are not backed up by the facts, जिनके पीछे कोई फैक्चुअल बैकनिंग नहीं होती है, no factual data और नो evidences are there, वो आपके वीक आर्ग्यूमेंट की कैटेगरीज में जाते हैं and they may not be related to the topic as well. Now we'll move ahead with the question. Each question given below consists of a statement followed by two arguments. दोनों आर्ग्यूमेंट्स को नंबर किया गया 1 एंड 2 से। हमको पिक करना होगा कौन सा आर्ग्यूमेंट स्ट्रॉन्ग है और कौन सा आर्ग्यूमेंट वीक आर्ग्यूमेंट में आएगा। ए ऑप्शन हम पिक करेंगे अगर हमको लगता है सिर्फ आर्ग्यूमेंट 1 स्ट्रॉन्ग है। हमारा ऑप्शन बी होगा अगर हमको लगता है आर्ग्यूमेंट 2 ठीक है। अगर हमको लगता है दोनों में से कोई भी सही है, आइदर ऑप्शन को पिक कर सकते हैं, तो हम ऑप्शन सी लेंगे। अगर हमको लगता है दोनों ही आर्ग्यूमेंट्स टोटली प्लॉजिबल नहीं है, दोनों बकवास आर्ग्यूमेंट्स हैं, तो हम डी को लेंगे क्योंकि that states neither. और ई को हम तब लेंगे जब दोनों आर्ग्यूमेंट्स हमको पिक करने ही करने हैं। अक्सर बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ई ऑप्शन और सी ऑप्शन में। अब बच्चे बोलेंगे मैम ई में लिखा है आइदर 1 और 2 और ई में लिखा है बोथ 1 एंड 2, तो डिफरेंस क्या है? बोथ कहता है, ई कहता है दोनों का होना जरूरी है, दोनों इक्वली इफेक्टिव है। लेकिन सी कहता है कोई भी एक पिक कर लो, दोनों अपने आप में सफिशिएंट हैं, या तो एक पिक कर लो, 1 पिक कर लो, या 2 पिक कर लो, दोनों सफिशिएंट है। लेकिन ई ये कहेगा कि दोनों को साथ में पिक करना जरूरी है क्योंकि अपने आप में एक के बिना दूसरा इनसफिशिएंट ऑप्शन होगा। तो आइए सॉल्व करते हैं ये question. Statement, should India encourage exports when most things are insufficient for internal use itself? तो सबसे पहले हमें Statement ये पूछ रहा है कि क्या इंडिया को एक्सपोर्ट्स को एनकरेज करना चाहिए क्योंकि काफी सारा मटेरियल जो फिनिश प्रोडक्ट्स इंडिया बना रहा है वो होम कंजम्पशन के लिए इनसफिशिएंट है, तो एक्सपोर्ट कर देना चाहिए। फर्स्ट आर्ग्यूमेंट ये कहता है yes we have to earn foreign exchange to pay for our imports, that's a plausible option. क्या आपको लगता है कि ये डायरेक्टली रिलेटेड है? बिल्कुल डायरेक्टली रिलेटेड है। अगर मैं बात करूं कि क्या ये मेरी प्रॉब्लम का प्रोपोर्शनेट मेथड है, वो भी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि अगर हम एक्सपोर्ट करेंगे तो हमें फॉरेन एक्सचेंज में पैसा आएगा और उससे हम अपने इंपोर्ट्स जो कर रहे हैं बाहर की कंट्री से उनमें पैसा पे कर सकते हैं। तो definitely A option is suitable, मतलब फर्स्ट आर्ग्यूमेंट इज सूटेबल। अगर मैं बात करूं सेकंड की, इसने कहा नहीं एक्सपोर्ट मत करो क्योंकि even selective encouragement would lead to shortages. इस ऑप्शन ने कहा कि अगर एक्सपोर्ट करोगे तो होम कंट्री में शॉर्टेजेस आ सकती हैं, लेकिन हमारा मेन क्वेश्चन बोल रहा था कि इंटरनल यूसेज इनसफिशिएंट है, इंटरनल कंट्री में यूसेज हो भी नहीं रहा है, तो शॉर्टेज किस बात की बॉस? तो यहां पर ये वेग आर्ग्यूमेंट था, therefore answer A is the correct one, only first argument is correct in this question. Moving ahead, second question. अब इसका आंसर मैं आप लोगों से चाहती हूँ गाइस, क्विकली मुझे अपने कमेंट सेक्शंस में इसका आंसर बताएंगे आप लोग। तो देखते हैं क्वेश्चन क्या है। सबसे पहले Should all the drugs patented and manufactured in Western countries be first tried out on the sample basis before giving license for sale to general public in India? तो जितने भी ड्रग्स और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज मेडिसिन बनाती हैं, जो पेटेंट होते हैं और मैन्युफैक्चर होते हैं वेस्टर्न कंट्रीज में, क्या उनको पहले सैंपल के तौर पे ट्राई कर लेना चाहिए इससे पहले कि इंडिया उनको लाइसेंस दे इंडिया में बेचने के लिए? तो before India give the licence to the medicine, क्या उससे पहले सैंपल बेसिस पे उनको टेस्ट कर लेना चाहिए? किनको टेस्ट करना है? वेस्टर्न मेडिसिन को। तो यहाँ पर फर्स्ट आर्ग्यूमेंट कहता है हाँ बिल्कुल करना चाहिए, yes many such drugs require different doses and duration of Indian population and hence it is necessary कि काफी सारे drugs Indian population, Indian body type या इंडियन डेमोग्राफिक सिचुएशंस के हिसाब से एप्लीकेबल होते हैं, तो उस केस में इंडियन पॉपुलेशन को डायरेक्टली मेडिसिन बेचने से पहले टेस्ट जरूर कर लेना चाहिए, ये कह रहा है ये आर्ग्यूमेंट। सेकंड कह रहा है नहीं, टेस्टिंग की कोई जरूरत नहीं है बॉस, क्योंकि this is just not feasible and hence can not be implemented. इस ऑप्शन ने कहा कि ये फीजिबल भी नहीं है, ये इंप्लीमेंट भी नहीं हो सकता है, तो ये टेस्टिंग वाला तो निकाल दो मामला बाहर और सीधा-सीधा इंडिया में वेस्टर्न मेडिसिन को बेचना शुरू करो। तो क्विकली गाइस कमेंट सेक्शंस में अपने आंसर लिखिए, आपको क्या लगता है आर्ग्यूमेंट वन इज ओके? अगर आपके हिसाब से आर्ग्यूमेंट वन इज ओके तो प्लीज राइट ए, अगर आपको लगता है आर्ग्यूमेंट बी सही है तो राइट बी, अगर आपको लगता है दोनों ही आर्ग्यूमेंट गलत है तो राइट डी, और अगर आपको लगता है दोनों सही हैं तो right C. Quickly I want the comment sections में आपके answers. Yes yes I am getting the responses, great. कुछ बच्चे सही कर रहे हैं जवाब, कुछ थोड़ा सा कंफ्यूज लग रहे हैं। यस यस गेटिंग इट, हम्म, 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 बिल्कुल। तो yes guys, as I can see mostly students ने करेक्ट आंसर किया है, which is yes, correct answer है आपका ए। सिर्फ फर्स्ट आर्ग्यूमेंट एक वैलिड आर्ग्यूमेंट है, सेकंड वेग आर्ग्यूमेंट है, मतलब कुछ बात ही नहीं कर रहा, मतलब कोई फैक्ट नहीं दिया, कोई एविडेंस नहीं दिया, बस सीधा बोल दिया टेस्टिंग मत करो। क्यों नहीं करो? इंप्लीमेंट नहीं हो पाएगी। कैसे नहीं इंप्लीमेंट हो पाएगी? या तो कॉस्टिंग रीजन देते, साइंटिस्ट रीजन देते, पॉपुलेशन रीजन देते, कोई तो रीजन देते ये बोलने से पहले कि इट्स नॉन इंप्लीमेंटेबल। तो therefore second option is incorrect and first argument is bang on correct answer. Moving ahead with third question, should India make efforts to harness solar energy to fulfil its energy requirements? क्या इंडिया को सोलर एनर्जी को हार्नेस करना चाहिए ताकि ओवरऑल कंजम्पशन जो है हमारी एनर्जी की वो मीट आउट हो पाए? तो सिंपल मतलब है कि क्या ऑल्टरनेटिव मेथड्स ऑफ एनर्जी की तरफ इंडिया को, जैसे सोलर एनर्जी, उसकी तरफ मूव करना चाहिए अगर उसको अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स को मीट आउट करना है तो। लेट्स जस्ट लुक, आप लोग मुझे अपने कमेंट सेक्शन में इसका करेक्ट आंसर बताएँगे दोस्तों। अगर फर्स्ट आर्ग्यूमेंट आपको लगता है वैलिड है तो आपका ए होना चाहिए आंसर, अगर आपको लगता है सेकंड आर्ग्यूमेंट वैलिड है तो बी, अगर आपको लगता है दोनों ऑप्शन सही हैं, दोनों आर्ग्यूमेंट ठीक हैं तो सी, अगर आपको लगता है दोनों ही आर्ग्यूमेंट बकवास हैं तो आपका आंसर होना चाहिए D. Before doing it please let's us just understand कि क्या है ए वन और ए टू में। ए वन कहता है yes most of the energy sources used at present are exhaustible. इसने कहा कि करंटली जो एनर्जी रिसोर्सेज इंडिया यूज कर रहा है वो सूनर और लेटर एग्जॉस्ट हो जाएँगे, इसीलिए सोलर एनर्जी को यूज करना चाहिए। बी ऑप्शन कह रहा है नहीं, सोलर एनर्जी को मत यूज करो क्योंकि harnessing solar energy requires a lot of capital which India lacks in, कि सोलर एनर्जी को हार्नेस करने में इंडिया का बहुत पैसा लग जाएगा बॉस, तो इस केस में इसको नहीं पिक करना चाहिए। तो I want your answers in the comment section quickly. Yes guys, come on, right? I am getting the mix of responses. Maximum जनता ने सही आंसर किया है, that is yes, the correct answer is A. सिर्फ फर्स्ट आर्ग्यूमेंट ठीक है कि करंट वाले एग्जॉस्टेबल नेचर के हैं, लेकिन सेकंड ऑप्शन आपका कंप्लीटली वेग है। Moving ahead with fourth question, should there be studies union in, should there be students union in college universities? तो ये क्वेश्चन बोल रहा है कि कॉलेज यूनिवर्सिटी में यूनियन होनी चाहिए क्या स्टूडेंट्स की? फर्स्ट कह रहा है नहीं होनी चाहिए, this will create a political atmosphere in the campus, कि इससे पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर हो जाएगा कॉलेज के अंदर। सेकंड कह रहा है हाँ स्टूडेंट यूनियन होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत जरूरी है ताकि स्टूडेंट्स फ्यूचर में जाके पॉलिटिकल लीडर्स बन पाए। तो अब आप मुझे बताएँगे what should be the correct answer in this one. I want your answers in the comment section. आपको क्या लगता है what should be the correct answer, A, B, C और डी? इसमें आंसर है करेक्ट ई। कुछ बच्चों ने ई बताया है, यस यस, कुछ व्यूअर्स ने करेक्ट आंसर दिया है दैट इज ई, लेकिन मोस्टली व्यूअर्स का इस वाले क्वेश्चन में आंसर इनकरेक्ट हुआ है। ई का मतलब है हम दोनों ऑप्शंस को पिक कर सकते हैं, दोनों करेक्ट हैं। पहला कह रहा है कि मत करो क्योंकि इससे एक्चुअली कॉलेजेस में पॉलिटिकल कियोस हो जाएगा, बच्चे थोड़ा पॉलिटिक्स में ज्यादा चले जाएँगे, स्टडीज से डेविएट हो जाएँगे। लेकिन सेकंड ऑप्शन भी सही है। सेकंड आर्ग्यूमेंट कह रहा है क्योंकि बच्चे हमारे आज का फ्यूचर का पॉलिटिकल लीडर है, तो बच्चों को यूनियंस के थ्रू कॉलेज लेवल से ही, ग्राउंड लेवल से ही समझाना चाहिए how to unionise and all. Therefore दोनों आर्ग्यूमेंट सही हैं, so I will go with E option. Moving ahead, should young entrepreneurs be encouraged? क्या यंग एंटरप्रेन्योर्स को एनकरेज करना चाहिए? मतलब जितने भी स्टार्टअप्स हैं, यंग बिजनेसमैन हैं, क्या उनको एनकरेजमेंट मिलना चाहिए? दो आर्ग्यूमेंट्स हैं आपके सामने। Yes they will help in industrial development of the country, कि यस अगर उनको एनकरेज करेंगे तो कंट्री का इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगा, कंट्री की इकोनॉमी प्रॉस्पर करेगी एंड सो ऑन। सेकंड कहता है यस, दोबारा से यस, लेकिन they will reduce the burden on employment market, कि अगर बच्चे एंटरप्रेन्योर बन जाएँगे, यंग पीपल एंटरप्रेन्योर बन जाएँगे, बिजनेस पर्सन बन जाएँगे, तो जो लोग जॉब ढूंढ रहे हैं उन पे थोड़ा सा स्लैक मिलेगा, उनको थोड़ा ईज आउट मिलेगा। तो अब आप मुझे बताएँगे क्या दोनों आर्ग्यूमेंट ठीक हैं या एक ठीक है? तो please quickly in the comment section I want answer क्या है, ए बी सी डी या ई। ए अगर वन ठीक है, बी अगर सेकंड आर्ग्यूमेंट ठीक है, सी मतलब आइदर दोनों में से कोई भी पिक कर सकते हैं, एक ऑप्शन कोई, डी कहता है नन और ई कहता है बोथ आर करेक्ट। तो please quickly tell me in the comment section. I am getting some good responses. Nice nice. लगता है आज सारे बच्चे थोड़ा प्रीवियस क्लासेस के मॉड्यूल्स वगैरह देख के आए हैं, प्रिपरेशन अच्छी करके आए हैं, थोड़ा वार्म अप हुआ हुआ है आप लोगों का। That is why I am getting good and correct responses. बिल्कुल ठीक है गाइस, तो आप लोगों का आंसर बिल्कुल ठीक है, that is called E. E is the correct answer. जिसने कहा दोनों आर्ग्यूमेंट्स हमारे लेजिट आर्ग्यूमेंट्स है, दोनों को पिक कर सकते हैं। Moving ahead, should all the annual examinations up to standard five be abolished? Actually हो भी चुका है वैसे तो, छोटे बच्चों के एग्जाम्स ही नहीं होते हैं। सीसी पैटर्न जब से आया है तो छोटे बच्चे काफी ईज आउट है कि एग्जामिनेशंस नहीं होते हैं। But will go with this question. इस क्वेश्चन ने कहा कि क्या फिफ्थ क्लास तक बच्चों के एग्जाम्स को खत्म कर देना चाहिए? इसके लिए दो आर्ग्यूमेंट्स हैं। नंबर वन कहता है yes, the young students should not be burdened with such examination which hampers their natural growth, कि बच्चों पे इतना एग्जाम का प्रेशर डाल दोगे बर्डन की वजह से तो उनका नेचुरल ग्रोथ हैम्पर होगा, तो येस अबॉलिश कर दो। सेकंड कहता है नहीं, एग्जाम्स को अबॉलिश मत करो क्योंकि students will not study seriously as they will get automatic promotion to the next class and this will affect them in future. कि बच्चों के अंदर ना वो जील खत्म हो जाएगा कि पढ़ाई करनी है, टेस्ट वगैरह होंगे, क्योंकि ऑटोमेटिकली नई नई बड़ी बड़ी क्लास में वो प्रमोट होते रहेंगे, तो उनको कभी भी प्रेशर नहीं समझ में आएगा जो एग्जाम एक्चुअली क्रिएट करता है बच्चों के माइंड पर, और प्रिपरेशन उस हिसाब से उनकी काफी शट डाउन रहती है। तो therefore quickly I want the answers of yours in the comment section now. What do you think can be the correct answer? A, B, C, D या फिर ई? जनता की आवाज सुननी है हमें, क्या लगता है आपको? Again the mix and match responses. सोचिए क्या दोनों आर्ग्यूमेंट ठीक हैं या दोनों में से कोई एक आर्ग्यूमेंट ठीक है? हम्म जी बिल्कुल सही कहा आपने, E option is the correct. हम दोनों को पिक करेंगे, दोनों वैलिड आर्ग्यूमेंट्स हैं। एक ने कहा हाँ बिल्कुल ठीक है, बच्चे की नेचुरल ग्रोथ को मत खराब करो, और दूसरा थोड़ा सा इतना भी ईज आउट मत करो कि बच्चा प्रेशर लेना ही ना समझ पाए। So therefore E should be the correct one.
Moving ahead, should Indian scientist working abroad be called back to India? जो इंडियन साइंटिस्ट बाहर बैठ के काम कर रहे हैं, क्या उनको इंडिया में वापस बुला लेना चाहिए? फर्स्ट कहता है yes, they must serve their motherland first and forget about discoveries, honors and facilities and all. कि ऑब्वियसली उन साइंटिस्ट का सबसे पहला काम है अपनी मातृभूमि, अपने इंडिया के लिए काम करना, तो उनको ये सब चीजें भूल जानी चाहिए, डिस्कवरीज एंड ऑल, और उनको इंडिया में वापसी आके काम करना चाहिए। सेकंड कह रहे हैं नहीं, उनको वापस मत बुलाओ because we have enough talent, हमारे इंडिया में ऑलरेडी बहुत टैलेंट का भरमार है, let them stay where they want. और ऑब्वियसली जैसे मेरी क्लास में आज इतने टैलेंटेड बच्चे हैं जो कि इतना करेक्ट आंसर्स कर रहे हैं, तो इसी तरीके का टैलेंट हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है, तो मत बुलाओ वापस, कोई दिक्कत नहीं है, उन साइंटिस्ट को बाहर रहने दो, हम लोगों को यहीं पे रहने दो। तो अब आप मुझे बताएँगे करेक्ट आंसर क्या होगा in the comment sections quickly. Talented लोगों की क्लास है ये और टैलेंटेड लोग ही सही आंसर देंगे मुझे। Yes, I am getting the responses. क्या लगता है आपको, what should be the correct answer? कुछ कह रहे हैं ए आर्ग्यूमेंट ठीक है, कुछ कह रहे हैं बी ठीक है। Let me tell you the correct answer now. The correct answer is D. I will pick neither, क्योंकि दोनों ही आर्ग्यूमेंट गलत है यहाँ पे। अब आप सोचेंगे क्यों, हमें तो लग रहा था एक तो सही है शायद। यहाँ पर मदरलैंड तक ठीक था कि उनको अपनी मदरलैंड को सर्व करना चाहिए, लेकिन जो रिमेनिंग पार्ट है उस पर ध्यान दीजिए। इसने कहा उनको भूल जाना चाहिए डिस्कवरीज, ऑनर्स और फैसिलिटीज के बारे में। अरे डिस्कवरी के बारे में अगर साइंटिस्ट भूल जाएगा तो बनाएगा क्या? पेटेंट्स के बारे में अगर साइंटिस्ट भूल जाएगा, अगर साइंटिस्ट ऑनर्स और फैसिलिटीज के बारे में भूल जाएगा तो साइंटिस्ट करेगा क्या? तो मदरलैंड तक ठीक था, रिमेनिंग सेकेंड लाइन की वजह से argument one will have to be off the radar. Second, no we have enough talent, let them stay. ये भी ऑब्वियसली वेग था कि हमारे पे बहुत टैलेंट है, टैलेंट की कमी नहीं है। ऑल्दो बहुत टैलेंटेड लोग हैं, हमारी क्लास में भी बहुत टैलेंटेड लोग हैं, लेकिन ये कह देना कि हमारे पास इनफ टैलेंट है, तो ये यहाँ पर वेग आर्ग्यूमेंट की पहचान है। Therefore D option should be correct. Moving ahead, should we scrap the system of formal education beyond graduation? क्या हमको फॉर्मल एजुकेशन का जो सिस्टम है वो ग्रेजुएशन के बाद तक खत्म कर देना चाहिए? मतलब ग्रेजुएशन तक फॉर्मल एजुकेशन होनी चाहिए, उसके बाद फॉर्मल एजुकेशन के सिस्टम को स्क्रैप आउट करना चाहिए। क्या ये सही आर्ग्यूमेंट है? फर्स्ट आर्ग्यूमेंट कहता है yes, it will mean taking employment at an early date. Obviously कि ग्रेजुएशन तक बच्चों ने पढ़ लिया, उसके बाद इमीडिएटली वो लोग जॉब्स ले सकते हैं, उनको और फर्दर पढ़ाई नहीं करनी पड़ेगी, तो एम्प्लॉयमेंट के पर्सपेक्टिव से ये कहीं ना कहीं सही ऑप्शन है।
नो, ऐसा मत करो, एजुकेशन सिस्टम को मत स्क्रैप करो, क्योंकि it will mean lack of depth of knowledge, कि बच्चों की in depth study, in depth mentoring नहीं हो पाएगी। Therefore scrapping of the education system beyond graduation is an implausible option. तो अब आप मुझे बताएँगे again quickly A B C D E क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन में हमारा correct answer. Mix mix mix, yes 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 guys, बिल्कुल सही। मोस्टली जनता ने ठीक आंसर दिया विच इज बी, कि नहीं ऐसा मत करो क्योंकि बच्चों की ठीक से मेंटोरिंग नहीं हो पाएगी अगर ग्रेजुएशन ट्वेल्थ के बाद ही आप उनको जॉब्स दे दोगे तो उनका इन डेप्थ नॉलेज नहीं ग्रास्प हो पाएगा, उतने लेवल तक उनकी मेंटोरिंग और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं बढ़ी होगी कि वो हार्ड एंड टीडियस जॉब्स कर पाए। जबकि ये ऑप्शन सिर्फ एम्प्लॉयमेंट लेवल पर सोच रहा है, देयरफॉर ये आपका प्रोपोर्शनेट ऑप्शन नहीं है। अगर मैं कहूँ तो I will go with B and that is argument two is the correct answer. Moving ahead now, अब हमारे पास है कुछ मल्टीपल आर्ग्यूमेंट। जरूरी नहीं होता क्लैट आपको हर तरीके के क्वेश्चंस देता है गाइस, कभी-कभी दो आर्ग्यूमेंट वाले भी देता है, कभी-कभी मल्टीपल आर्ग्यूमेंट वाले भी देता है। तो अब हम करेंगे कुछ मल्टीपल आर्ग्यूमेंट के क्वेश्चंस। यहां पर each question has a statement जिसमें तीन से चार आर्ग्यूमेंट्स हैं जिनकी नंबरिंग करी हुई है, आर्ग्यूमेंट वन, टू, थ्री और फोर करके in the Roman number. And then आपको बताना है कि ये स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट है या फिर ये वीक आर्ग्यूमेंट है, and accordingly you will pick your options. Okay guys, now we will look into this question कि out of the four arguments which is the correct answer. तो क्वेश्चन हमसे कहता है कि statement, should people with educational qualifications higher than the optimum requirements be debarred from seeking jobs? कि जिन लोगों के पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अपने लेवल से हायर है, जो कि रिक्वायरमेंट से ज्यादा हायर है, उनको डीबार कर देना चाहिए जॉब ढूँढने से। मतलब ऐसे लोगों को क्या अलाउ ही नहीं करना चाहिए जॉब ढूँढने के लिए, क्योंकि उनके जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो एक्चुअली काफी हायर है जितना जॉब में रिक्वायर भी नहीं है। तो यहाँ पर हमको चेक करना है कि क्या ऑप्शन है करेक्ट ऑप्शन। तो यहाँ पर अगर आर्ग्यूमेंट्स के हिसाब से no it will further aggravate the problem of educated unemployment, कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, अनएडुकेटेड जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो रेट बढ़ जाएगा। Number two, yes it creates complex among employees and affects the work adversely, क्योंकि यस इससे एम्प्लॉइज के बीच में कॉम्प्लेक्स आएगा, क्योंकि जो ज्यादा ओवर क्वालिफाइड हैं और जो अंडर क्वालिफाइड हैं वो एक सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स क्रिएट करेंगे जो अंडर क्वालिफाइड हैं।
यहाँ पर सी ऑप्शन कहता है no this goes against the basic rights of the individual, कि ये इंसान के बेसिक राइट के अगेंस्ट जाता है, उनको डीबार नहीं करना चाहिए। एंड फोर्थ ऑप्शन कह रहा है yes this will increase productivity, कि हाँ इस ये चीज करने से प्रोडक्टिविटी तो इंक्रीज हो सकती है। तो अब हम लोग मूव आउट करेंगे ऑप्शंस पे और देखते हैं क्या होना चाहिए correct answer. Only 1 and 3 are strong, all are strong, only 2 and 4 and only 3 is strong. तो एक बार आप लोग प्लीज चेक करिए नन क्या होना चाहिए correct answer. I am waiting for the response और मुझे सुननी है जनता की आवाज। Let us just quickly see क्या होना चाहिए करेक्ट आंसर। अगर आपको लगता है ऑल आर स्ट्रॉन्ग तो बी होना चाहिए, 1 और 3 स्ट्रॉन्ग है तो A, and 2 and 4 strong है तो सी, अगर सिर्फ थर्ड स्ट्रॉन्ग है तो डी, और अगर आपको लगता है कोई भी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो आंसर होना चाहिए ई। बिल्कुल सही कहा, काफी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, that is called D and third is the correct answer. क्योंकि नहीं this will goes against the basic right, तो कहने का मतलब है सिंपल कि अगर तुम ओवर क्वालिफाइड लोगों को जॉब ढूँढने से ही डीबार कर दोगे, मना कर दोगे कि जॉब ढूंढना बंद कर दो, उनको क्वालिफाई नहीं करोगे जॉब ढूँढने के लिए, तो ये उनका बेसिक फंडामेंटल राइट है जो आप उनसे खींच रहे हो, तो ये डिसप्रोपोर्शनेट हो जाएगा अगर आप उसका राइट खींचोगे तो। तो यहाँ पर option 3, argument 3 is only substantiated, therefore I will go with 3 and the correct answer is D for dog. <clears throat> Moving ahead, statements कहती हैं should India go in for computerization in all possible sectors, कि क्या पब्लिक प्राइवेट जॉइंट सेक्टर हर सेक्टर्स में गवर्नमेंट को कंप्लीटली कंप्यूटराइज कर देना चाहिए सब चीजें। नंबर 1 कहता है यस, ये इफेक्ट एफिशिएंसी और एक्यूरेसी ज्यादा लेके आएगा। ऑप्शन 2 कहते हैं नहीं, क्योंकि ये एक इनजस्टिस हो जाएगा मॉन्यूमेंटल ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ जो कि करंटली अंडर यूटिलाइज्ड है। थर्ड कहता है नहीं, कंप्यूटराइजेशन डिमांड करता है बहुत सारा पैसा और अगर हम कंप्यूटराइज करेंगे सेक्टर्स को तो ये गवर्नमेंट के लेवल पर बहुत सारा पैसा लेगा। फोर्थ आर्ग्यूमेंट कहता है yes, when advance countries are introducing computers in every field, how can India afford to lag behind. Fourth argument कहता है यस, क्योंकि जब इतनी सारी डेवलप कंट्रीज इतने नेक्स्ट लेवल पहुँच चुकी हैं कंप्यूटराइजेशन में, तो इंडिया क्यों पीछे रह जाए। तो let us just look at the correct answers. Please opt for the correct one. I want to know the viewers point of view. तो प्लीज मुझे क्विकली बताइए आपको क्या लगता है कौन सा आर्ग्यूमेंट ज्यादा बेटर है, कौन सा ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। क्या सिर्फ फर्स्ट स्ट्रॉन्ग है, क्या पहला और दूसरा स्ट्रॉन्ग है, क्या पहला और तीसरा स्ट्रॉन्ग है? डी अगर दूसरा और तीसरा आपको ठीक लगता है और अगर आपको लगता है सारे स्ट्रॉन्ग है तो गो विद ई ऑप्शन।
क्या लगता है आपको क्या होना चाहिए correct answer? I am getting some responses. बिल्कुल सही कहा दोस्तों आपने, A is the correct answer. तो I will go with option A, क्योंकि आर्ग्यूमेंट वन बिल्कुल ठीक है कि ये एफिशिएंसी और एक्यूरेसी लेके आएगा, ये इनजस्टिस लेके आएगा, इनजस्टिस बिल्कुल आउट ऑफ द स्कोप हो गया। कंप्यूटराइजेशन में बहुत पैसा लगता है, अगर हर चीज जो नई चीज होती है, जो नई टेक्नोलॉजी होती है, वो बढ़िया पैसा लेके चाहती है, आती है, इनपुट कॉस्टिंग लगती है, लेकिन इफेक्टिव भी तो कितना होता है। तो सिर्फ कॉस्टिंग की वजह से कंप्यूटराइजेशन को फोरगो करना is not a correct answer. और एडवांस कंट्रीज जब इतने लेवल तक पहुँच चुकी हैं तो हमें भी पहुँच जाना चाहिए, लेकिन वन और फोर को सब्सटैंशिएट करने के लिए अपने पास कोई ऑप्शन था नहीं। तो क्योंकि वन और फोर को सब्सटैंशिएट करने के लिए we do not have an accurate option, we will go with only one is strong, क्योंकि वन और फोर का कोई ऑप्शन नहीं है, जबकि फोर भी फिर भी प्लॉजिबल ऑप्शन तो था। Moving ahead, should all the school teachers be debarred from giving private tuition? क्या स्कूल के टीचर्स को डीबार कर देना चाहिए, उनको प्राइवेट ट्यूशन जो वो लोग देते हैं क्या उनको मना कर देना चाहिए देने से? तो यहाँ पर है आपके पास ऑप्शंस, नहीं, क्योंकि नीडी स्टूडेंट्स वरना डिप्राइव हो जाएँगे अच्छे टीचर्स की क्लासेस को लेके। डीबार करना चाहिए क्योंकि एक इनजस्टिस होगा अनएम्प्लॉयड अनएम्प्लॉयड एडुकेटेड पीपल से जो अपनी ट्यूशन से लर्निंग्स अर्निंग से पैसा कमा रहे हैं, और जबकि वो पैसा भी अगर स्कूल के टीचर कमा लेंगे तो उनकी तो डुअल इनकम हो जाएगी, अनएम्प्लॉयड लोगों के लिए दिक्कत है। थर्ड कहता है हाँ डीबार करना चाहिए क्योंकि quality of teaching in school will improve, इससे टीचर स्कूल में बेटर तरीके से पढ़ा पाएँगे क्योंकि उनका ट्यूशन का प्रेशर नहीं होगा। एंड फोर्थ है येस हाँ डीबार करना चाहिए क्योंकि now salary of the teachers are reasonable, क्योंकि स्कूल के टीचर्स को अच्छी खासी सैलरी मिलती है तो डबल ट्यूशन डबल इनकम का कोई फायदा नहीं है। तो let us just look in the correct option. Only one and three are strong, नहीं बिल्कुल नहीं। One two and three are strong, मुझे वो भी नहीं लग रहा है। एक्चुअली करेक्ट आंसर है ई, नन ऑफ दीज, क्योंकि आप देखेंगे कोई भी आर्ग्यूमेंट इतना स्ट्रांग नहीं है। इन्होंने कहा नीडी बच्चे डिप्राइव हो जाएँगे, नीडी बच्चों से ट्यूशन टीचर के पढ़ाने का क्या काम? डिप्राइव तो वो बच्चे भी होंगे जिनको रिक्वायरमेंट है क्लास की, जो नीडी भी उतना नहीं है। सिमिलरली ये एक इनजस्टिस लेके आएगा, वो गलत है। क्वालिटी ऑफ टीचिंग इंप्रूव हो जाएगी, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो टीचर अच्छा पढ़ाता है वो ट्यूशन में भी अच्छा पढ़ाएगा, वो स्कूल में भी अच्छा पढ़ाएगा। और टीचर की इनकम बहुत बढ़िया चल रही है स्कूल में, ये अगेन काफी आपका प्लॉजिबल ऑप्शन नहीं था, काफी फार फेच्ड ऑप्शन था। Therefore we will eliminate such answer choices.
थर्ड Statement कहता है should there be a complete ban on genetically modified imported seeds. तो जितने भी genetically modified scientific scientist seeds बनाते हैं, क्या उनका इंपोर्ट कंप्लीटली बैन कर देना चाहिए? फर्स्ट आर्ग्यूमेंट कहते हैं हाँ बैन कर दो, इससे जो हमारे डोमेस्टिक सीड्स हैं उनकी डिमांड बढ़ जाएगी। सेकंड कहता है नहीं मत बैन करो, क्योंकि ये एक ओनली वे है इंक्रीज करने का प्रोडक्शन को, कि जब हम जीएम सीड्स यूज करेंगे, मॉडिफाइड सीड यूज करेंगे तो प्रोडक्शन बढ़ के निकल के आएगी। थर्ड कहता है हाँ बैन कर दो, क्योंकि जेनेटिकली जो सीड्स होते हैं ये एडवर्स होते हैं हेल्थ पे हमारी, अगर हम इनको कंज्यूम करेंगे, इन सीड से बने एग्रीकल्चरल क्रॉप्स को कंज्यूम करेंगे तो हेल्थ हैजर्ड्स हो सकते हैं, तो हमें इनको बैन कर देना चाहिए। तो by this option let us just look at the correct one. One and two are strong, only two are strong, two and three, ये कहता है वन एंड थ्री, और ई कहता है ऑल आर स्ट्रॉन्ग। तो गाइज यस, बिल्कुल आपने सही सोचा, करेक्ट आंसर है ओनली बी, सेकंड ही सिर्फ स्ट्रॉन्ग है कि नहीं, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट है। जीएम सीड्स को यूज करके हमारी प्रोडक्शन काफी बढ़ चुकी है जो ओरिजिनल सीड से नहीं हो पा रही थी, and this is a valid argument. इसने कहा कि अपने डोमेस्टिक की डिमांड बढ़ जाएगी, ये इनकरेक्ट है, हमें नहीं पता डोमेस्टिक की डिमांड ऑलरेडी घट चुकी है कि नहीं, तो ये अनफेयर एनालॉजी था। Genetically modified will adversely affect the health, हमें नहीं पता कि जीएम के कितने नेगेटिव इफेक्ट्स हैं, अगर इफेक्ट्स नेगेटिव होते तो सरकार प्राइमा फेसी उनको इंपोर्ट ही क्यों करती हमारी कंट्री में। Therefore it's also an incorrect one. Moving ahead, should the income generated out of the agricultural activities be taxed? Agricultural activities से जो भी इनकम जनरेट होती है क्या उस पर टैक्स लगाना चाहिए? फर्स्ट आर्ग्यूमेंट कहता है नहीं मत लगाओ, क्योंकि फार्मर्स एक्चुअली काफी सफर करते हैं कैलेमिटीज की वजह से भी, लो यील्ड होती है, लो प्रोडक्टिविटी होती है, और अगर इनकम पे भी आप टैक्स लगा दोगे तो बेचारा किसान खाएगा क्या और जमा क्या करेगा। जबकि बी बोल रहा है yes majority of population is dependent on agriculture, काफी पॉपुलेशन एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है, इसलिए उनकी इनकम को टैक्स करना चाहिए ताकि उनके रिसोर्सेज ऑगमेंट हो जाएं। थर्ड कहता है हाँ टैक्स करना चाहिए क्योंकि बिग फार्मर्स काफी बड़ा पैसा कमाते हैं मेजोरिटी ऑफ सर्विस से, और यहां पर ये चीज करने के बाद it will actually help putting the income over there. तो यहां पर हम देखेंगे करेक्ट आंसर होना चाहिए हमारा yes, C is the correct answer, क्योंकि यहां पर सी बिल्कुल ठीक है if I go with it, क्योंकि इसने कहा बड़े-बड़े फार्मर्स काफी अच्छे पैसे कमाते हैं, काफी अच्छा अर्न करते हैं, तो एटलीस्ट उनकी इनकम पे टैक्स करना चाहिए। तो मतलब अल्टीमेटली जो फार्मर्स अच्छे इनकम स्लैब में फॉल करते हैं उन पे टैक्स लगाओ, जो फार्मर्स लो इनकम स्लैब में फॉल कर रहे हैं उन पे टैक्स लगाने का कोई पॉइंट नहीं है, बट जो अच्छा अर्न कर रहे हैं उन पे तो टैक्स लगाया जा सकता है। Therefore C is the correct answer.
Moving ahead, should all the management institutions in the country be brought under government control? कि क्या गवर्नमेंट के अंडर हमको सारे इंस्टीट्यूशंस मैनेजमेंट के लेके आने चाहिए, गवर्नमेंट कर देने चाहिए उनको? फर्स्ट कहते हैं नहीं, ऐसा मत करो, क्योंकि government does not have adequate resources for these institution. कि अगर हम इनको गवर्नमेंट में पब्लिसाइज कर देंगे तो गवर्नमेंट के पास इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन टेक्निक्स नहीं है मैनेजमेंट के लिए। सेकंड कहता है नहीं मत करो, क्योंकि each institute should be given freedom to function on its own. बिल्कुल सही सोचा आपने, ये फ्रीडम का कोई पॉइंट नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट उनको फ्रीडम नहीं देगी फंक्शन करने के लिए। So therefore only first argument is correct, तो the answer should be A. Moving ahead, Statement, should the system of Lok Adalats and mobile courts be encouraged in India? क्या सिस-, लोक अदालत का सिस्टम और मोबाइल कोर्ट, मतलब अल्टीमेटली हर चीज को ई गवर्नेंस पे लेके जाना, क्या सही डिसीजन होगा? फर्स्ट आर्ग्यूमेंट कहता है हाँ बिल्कुल सही होगा, क्योंकि इससे स्पीडी जस्टिस मिलेगा लोगों को। दूसरा कहता है हाँ बिल्कुल सही होगा, क्योंकि माइनर केसेस, छोटे मोटे केसेस का बर्डन कम हो जाएगा कोर्ट से, क्योंकि वो आपके फोन और लोक अदालत में ही सॉल्व हो जाएँगे। थर्ड कहते हैं नहीं ऐसा मत करो, क्योंकि courts are usually partial in justice, तो मतलब जो कोर्ट्स हैं वो जस्टिस में ज्यादा पार्शियल होते हैं, तो ऑब्वियसली क्योंकि ये पार्शियलिटी पॉइंट है, बायस पॉइंट है, इसको तो हम डेफिनेटली पिक नहीं कर सकते। Moving ahead with this one, I think first बिल्कुल सही है, क्योंकि speedy justice is the hour of the need. Justice का justice delayed is justice denied, और जल्दी जस्टिस देना बहुत इंपॉर्टेंट है, therefore A is the correct one. Second कहता है yes dispensing minor cases would reduce the burden of the court, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी हम दोनों को पिक कर सकते हैं, therefore the option should be C कि I can pick either of them, दोनों ही बिल्कुल वैलिड आर्ग्यूमेंट्स हैं। तो गाइज नेक्स्ट टाइम से जब कभी भी आप वीक एंड स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट्स को पिक करें तो जो स्ट्रैटेजीज हमने डिस्कस करी हैं उन पे खासा ध्यान दीजिएगा, एंड I am sure कभी भी आपके क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। और हमारी logical reasoning की रेकरिंग क्लासेस को अटेंड करते रहिएगा to brush up your skills in logical reasoning. And trust me guys, आपके क्लैट में क्वेश्चंस कभी गलत नहीं होंगे अगर आप रेगुलर प्रैक्टिस रखेंगे अपने logical reasoning की और सेशंस को रेगुलर अटेंड करेंगे। तो with this, this is me Mansi signing off. See you in the next session. तब तक के लिए keep studying hard and shine on.